Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोग की जो सीरीज चल रही थी बहुत ही महत्वपूर्ण चल रही थी, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आप लोग एग्जाम में पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना है। परीक्षा केंद्र में जाने से पहले आप लोग इस वीडियो को जरूर एक बार देख लीजिएगा। यह वीडियो का पार्ट फोर है। यदि आप लोग पार्ट वन से पार्ट थ्री तक नहीं देखे हैं तो आप लोग को प्लेलिस्ट में जाके, चैनल पे जाके प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप लोग जाके जरूर देख लीजिएगा परीक्षा केंद्र में जाने से पहले, नहीं तो आप लोग पछताएंगे जरूर एग्जाम दे के आएंगे तो। यदि सही में आप लोग इसमें अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप लोग जरूर इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होती है, अपडेट होती है, आप लोग को अपडेट कर दी जाती है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक क्वेश्चन पूछते हैं जिसका आंसर सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। देखते हैं आप लोगों की तैयारी कैसी है। क्वेश्चन है, दूध से दही बनाने का काम कौन करता है? ऑप्शन फर्स्ट है विषाणु, सेकंड जीवाणु, थर्ड कीटाणु या फोर्थ कवक। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। सभी लोग, जितने भी लोग वीडियो शुरू करें, सबसे पहले आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आप लोग नहीं करते हैं तो आप लोग तैयारी, हम लोग समझ जाएगा आप लोग तैयारी बिल्कुल नहीं है, आप लोग एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे फिर, ठीक है। बात तो कड़वी लगती है लेकिन वो जो बात है सही है तो सही है। लेकिन सभी लोग जो कमेंट करेंगे उन्हीं का तैयारी अच्छी है, वो अच्छे नंबर लाएंगे, नहीं तो बाद में आप लोग पछताएंगे जरूर। दूध से दही बनने का काम कौन करता है? आप लोग भले गूगल कीजिए लेकिन इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। रक्तहीन सर्जरी किसके माध्यम से की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग को दस सेकंड का टाइम दिया जाए आंसर बताने के लिए, आप लोग को एक प्रकार का टेस्ट भी हो जाएगा। रक्तहीन सर्जरी किसके माध्यम से की जाती है? लेजर, स्कैल्पल और माइक्रो माइक्रो निडल या बारीक कैंचिया से। ध्यान दीजिएगा, रक्त की सर्जरी जो किसके माध्यम से की जाती है, ये की जाती है लेजर के माध्यम से की जाती है। किसके माध्यम से? लेजर के माध्यम से की जाती है। ऑप्शन फर्स्ट आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग Telegram चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए। Telegram लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगी। साथ ही साथ आप लोग को सवाल जवाब हो इंस्टाग्राम पर आप लोग फॉलो करके हाय हेलो नहीं करना है, डायरेक्ट आप लोग सवाल लिख देना है, आप लोग को रिप्लाई कर दिया जाएगा इंस्टाग्राम पे भी, ठीक है। सभी के लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे दे दी जाएगी। अगला सवाल है भारत के मवेशी रोग। ध्यान दीजिएगा, भारत के मवेशी रोग निगरानी और पूर्वानुमान प्रणाली का नाम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के मवेशी रोग निगरानी एवं पूर्वानुमान प्रणाली का नाम क्या है? ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड बायोसेफ्टी लेबोरेटरी। क्या होगा? बायोसेफ्टी लेबोरेटरी, यानी ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल है, दो हज़ार दस में पूरे चेहरे का पहला सफल प्रत्यारोपण कहाँ किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, I hope सभी लोगों को बनता भी होगा। दो हज़ार दस में पूरे चेहरे का सफल प्रत्यारोपण कहाँ पर किया गया था? पहला सफल प्रत्यारोपण तुर्की, फ्रांस, स्पेन या जर्मनी।
फटाफट बताना है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। 2010 में जो चेहरे का पूरा सफल प्रत्यारोपण, प्रत्यारोपण किया गया था, ये किया गया था आप लोग के स्पेन में। कहाँ पे? स्पेन में। ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप लोग वीडियो को बीच में नहीं छोड़ना है, नहीं तो आप लोग जरूर पछताएंगे। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पराश्रयी पौधे पैरासेप्टिक प्लांट का उदाहरण है? पैरासेप्टिक प्लांट का उदाहरण कौन सा पौधा है, आप लोग को बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, पिटचर पौधा जो होता है ये पैरासेप्टिक प्लांट का उदाहरण होता है। ऑप्शन फर्स्ट आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, पौधे का लाल रोग विगलन किसके प्रभावित होता है? यानी पौधे का लाल रोग जो होता है किससे प्रभावित होता है, इससे कौन सा फसल जो है प्रभावित होती है, कौन सा पौधा प्रभावित होता है? आप लोग को रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा गन्ना। क्या होगा? गन्ना। जो लाल रोग होता है गन्ने को प्रभावित करता है। ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर होगा। एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, अभी आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम हुआ तो उसमें भी एक क्वेश्चन पूछा गया था। अगला सवाल है, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होती है? नहीं पे बहुत लोग ध्यान नहीं देख रहे, आप लोग एग्जाम हॉल में नहीं पर क्वेश्चन को सबसे पहले ध्यान से पढ़ना है, नहीं है। बायोगैस में जो उत्पन्न नहीं उत्पन्न नहीं होती है, यह है सीओ। ऑप्शन फर्स्ट आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, अपच का इलाज करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार की दवा का प्रयोग किया जाता है? अपच का इलाज करने के लिए किस प्रकार का दवा का प्रयोग किया जाता है? ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर होगा, वेरी वेरी ये भी इंपॉर्टेंट है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ एंटासिड का। किसका? एंटासिड का प्रयोग जो है अपच की बीमारी के लिए किया जाता है। ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर होगा। अगला सवाल है, पौधे में कार्बोहाइड्रेट जिन्हें तुरंत उपयोग नहीं किया जाता है उन्हें निम्नलिखित किस रूप में संग्रहित किया जाता है? पौधे में वे कार्बोहाइड्रेट जिन्हें तुरंत उपयोग नहीं किया जाता है परंतु उन्हें निम्नलिखित किस रूप में स्टोर किया जाता है, संग्रहित किया जाता है? I hope सभी लोगों को पता होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, स्टार्च के रूप में संग्रहित किया जाता है। किसके रूप में? स्टार्च के रूप में। अगला सवाल उसी से रिलेटेड है, पेड़ की आयु का निर्धारण होता है किसके द्वारा? पेड़ की आयु का निर्धारण होता है। एक क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे क्योंकि एक क्वेश्चन तो एसएससी और रेलवे सबका फेवरेट है, बहुत बार पूछा जा चुका है, अधिकतर स्टेट पीएससी एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, व्यापम एग्जाम में भी बहुत बार पूछा जा चुका है। आप लोग ध्यान रखना है, पेड़ की आयु का निर्धारण जो होता है ये होता है वार्षिक वलयों की संख्या से। किससे? वार्षिक वलयों की संख्या से। ऑप्शन सेकंड आप लोग का राइट आंसर होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग सिरका तैयार करने में किया जाता है? सिरका तैयार करने में किसका उपयोग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आई होप सभी लोग को पता भी होगा।
इसका राइट आंसर होगा, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन थर्ड के एसिटिक एसिड का उपयोग जो है सिरका निर्माण के लिए किया जाता है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल है, पदार्थ की उन अवस्थाओं में से एक है जो बहुत ही कम घनत्व वाली गैस का अत्यंत कम तापमान के तहत ठंडा करके प्राप्त होती है। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकेंड बोस आइंस्टाइन घनीभूत। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। आप लोग को और ज़्यादा टाइम चाहिए वीडियो को रोक भी सकते हैं, फिर उसका आंसर दीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़िएगा आप लोग। अगला सवाल, अंग्रेजी आईवी क्या है? बताइए अंग्रेजी आईवी क्या है, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? चलिए आप लोग को 10 सेकंड से ज़्यादा टाइम देते हैं। अंग्रेजी आईवी क्या है फटाफट बताना है। आप लोग ऐसे याद रखना चाहिए कि क्वेश्चन देखते ही आप लोग को आंसर आ जाना चाहिए। अंग्रेजी आईवी क्या है, ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा, बहुत बहुत ही फटाफट बताना है आप लोगों को। इसका राइट आंसर होगा ये होगा यूएसए में एक आम जहरीला पौधा है। अंग्रेजी आईवी जो है यूएसए का, अमेरिका का जो है आम जहरीला एक पौधा है। ऑप्शन थर्ड आप लोग का राइट आंसर होगा। ठीक है, जिनको नहीं पता होगा तुक्का लगा के आ जाते जो गलत होता। ठीक है, अगला सवाल है, किस पौधे का वैज्ञानिक नाम सोलेनेम ट्यूबरोसस है? इस क्वेश्चन को ऑलरेडी हम लोग प्रैक्टिस सेट में कर चुके हैं। किस पौधे का वैज्ञानिक नाम सोलेनेम ट्यूबरोसस है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट आलू का। किसका है? आलू का नाम है सोलेनम ट्यूबरोसम। ठीक है, आप लोग वैज्ञानिक नाम सभी का याद रखना है कि मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, आम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, सभी का याद रखना है। एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है। ठीक है, अगला सवाल, इनमें से कौन सा प्राणी जल में आणविक ऑक्सीजन छोड़ता है? आणविक ऑक्सीजन छोड़ता है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ फाइलोप्लैटिनम। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन फोर्थ आप लोग का राइट आंसर होगा। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में बार बार पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।